एक दिन की बात है जब मैं घर से गुसे में बड़बडाते हुए निकल आया था और बस टैंड की तरफ आगे बढ़ने लगा मैं मन ही मन बड़बडा रहा था पता नहीं कितने पैसे चुपा के रखे हैं लेकिन मेरे लिए एक बाइक नहीं ले सकते अब मैं यहां से चला जाओंगा और तब तक वापिस नहीं आओंगा जब तक मैं खुद के पैसों से बाइक नहीं करिद लेता इतना सोच ही रहा था तब ही मेरे पैर में मुझे कुछ चुबने का एहसास हुआ नीचे देखा तो समझ आया कि जल्द बाजी में पापा के जूते पहन आया हूँ उन जूतों में कील उब्री हुई थी जो मेरे पैर में बार बार घाव किये जा रही थी लेकिन उस समय गुस्सा अधिक था तो मैं बढ़ बढ़ाते हुए आगी बढ़ गया एका एक मुझे याद आया कि मैं पापा का पर्स भी साथ ले आया हूँ मेरे खुराफाते दिमाग में एक खयाल आया क्यो ना आज पापा का पर्स चेक किया जाए जिसे आज तक उन्होंने किसी को हाथ तक नहीं लगाने दिया था पता नहीं कौन सा ख़जाना चुपा है इस पर्स में जो किसी को हाथ नहीं लगाने देते थे जब मैंने पापा का भे पुराना पर्स खोल कर देखा तो उसमें पैसे तो नहीं मिले लेकिन पैसों की जगह एक डायरी रखी हुई थी तब मैंने सोचा ओह तो यहां ख़जाना चुपा रखा है मैं समझ रहा था कि यहां पापा ने लिखा होगा कि किस से कितने पैसे लेने हैं और किस को कितने पैसे दिये हैं लेकिन मैं गलत था जब मैंने उस छोटी सी डायरी का पहला पेज खोल कर देखा तो वहाँ पर जो लिखा था वह थोड़ा सीरियस कर देने वाला था डायरी में जो लिखा था उसे पढ़ने के बाद मेरे चहरे पर जो एक्स्प्रेशन्स थे वह गायब हो चुके थे क्योंकि डायरी में वैसा कुछ नहीं था जैसा मैं सोच रहा था वहाँ पर उन पैसों का हिसाब लिखा हुआ था जो अलग-अलग कामों के लिए अलग-अलग लोगों से उधार लिए गए थे उस डायरी में कम्प्यूटर के नाम पर भी पैसे लिए गए थे कुछ यूं लिखा था पचास हजार बेटे के कम्प्यूटर के लिए यह वही कम्प्यूटर था जिसे मैं आज तक यूज़ कर रहा हूँ लेकिन मुझे यह पता नहीं था उस कम्प्यूटर को खरीदने के लिए पैसे कहां से आये थे लेकिन आज पता चल रहा था मुझे आज भी याद है जब मैंने पहली बार कैमरे के लिए जिद की थी जो मेरे पापा ने मुझे दो हफ़ते के बाद मेरे बर्डे पर लाकत दिया था जिसे देखकर मैं बहुत खुश हुआ था और मुझे खुश देखकर मुझे से भी कहीं ज़ादा अगर कोई खुश था तो वह थे पापा अब मेरे चहरे से गुसा एकदम गायव हो चुका था जब मैंने आगे का पन्ना पल्टा तो वहाँ पर कुछ विशिज लिखी हुई थी पहली जो विश्थी उसमें लिखा हुआ था अच्छे जूते पहनना यह बात मेरे कुछ समझ नहीं आई तभी मेरा पाउ अचानक सड़क पर भरे हुए पाने पर जा पड़ा और तभी मेरे पाउ में कुछ गिलापन होने का एहसास हुआ जब मैंने जूता उतार कर देखा तो उसका तला तूटा हुआ था यह देखकर मुझे डायरी में लिखी बात याद आ गई तभी मुझे मा पापा की कही बातें भी यादा रही थी कि कैसे मा जब कहा करती थी पापा से अब तो पुराने जूते हो गए नए खरीद लीजिए तो पापा अक्सर यह कहकर टाल दिया करते थे कि जूते अभी और चलेंगे अभी कुछ दिन पहले तो लिये थे मुझे आज समझ आ रहा था कि कितने दिन और चलेंगे साथ ही साथ यह भी समझ आ रहा था कि पापा पर्स को क्यों छुपा कर रखते थे तभी उस डायरी को पढ़ते हुए बस टैंड पर पड़ी बैंच पर आकर बैठ गया अब उस डायरी का आखरी पन्ना बचा हुआ था उस पन्ने को जब मैंने पलट कर देखा तो वहां कल की डेट लिखी हुई थी तारीक के नीचे लिखा हुआ था पचास हजार रुपए बाइक के लिए बस इतना पढ़ा और दिमाग सन रह गया अब मेरे मन में कोई शिक्वा गिला नहीं बचा था बस मेरी आखों से आशू बहे चले जा रहे थे मुझे आज तक नहीं पता तब मैं क्यों रोए जा रहा था अब मैं जल्दी से घर की तरफ भागा लेकिन जूतों की वह कील पाउ में अब तक घाव बनाने में काम्याव हो चुकी थी मैंने जूतों को रास्ते में ही निकाल कर फैंक दिया और भागते लड़खडाते हुए घर जा पहुँचा लेकिन पापा घर पर नहीं थे मैं समझ गया वे कहां थे मैं सीधा पास वाली बाइक एजेंसी की तरफ भागा पता नहीं आज कहां से इतनी ताकत आ गई थी कि मैं भागते हुए ठक नहीं रहा था और वे भी बिना जूतों के नंगे पैर जैसे तैसे मैं बाइक एजेंसी पर पहुँचा पापा वहीं थे मैंने पापा को दोड़ कर गले लगा लिया और मेरी आँखों से आशू रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे पापा कुछ समझ नहीं पा रहे थे कि आखिर ये हो क्या रहा है मैं क्यों रो रहा हूँ मैंने पापा से कहा पापा मुझे मोटर साइकल नहीं चाहिए आप अपने लिए जूते ले ले लीजिए अब आज से मैं जो भी करूँगा अपनी मेहनत से अपने बलबूते पर पढ़ करूँगा दोश्तों मैं आज आप से कहना चाहूंगी कि ठीक ऐसे ही होते हैं हमारे पिता हम अकसर देखते हैं कि हम अपनी मा से हर बात शेयर करते हैं और मा भी इसके बदले में हमें बहुत प्यार देती है लेकिन एक शक्स ऐसा भी होता है जो हमें छुप कर प्यार करता है वह होते हैं हमारे पिता यह परिवार में एक मात्र ऐसा व्यक्ति होता है जो अपने बच्चों से उन्हें बिना जताए छिप कर प्यार करता है खुद की इच्छाओं को मार कर बच्चों के लिए सपने देखता है और उनकी खुशी में ही खुश हो जाता है मुझे नहीं पता कि आप अपने पेरंट्स की इज़त करते हो या नहीं लेकिन अगर आपके पास पेरंट्स हैं तो आप बहुत खुश नसीब हो क्योंकि इस दुनिया में बहुत से लोगों को तो पेरेंट्स का प्यार ही नसीब नहीं होता अंत में मैं यही कहना चाहूंगी कि मा बाप की भावनाओं का समान कीजी अगर आपको मेरी ये कहाने पसंद आई हो तो इसे जरूर से लाइक कीजिएगा अपने फ्रेंड्स में से शेर कीजिएगा और मेरे चैनल पर नहीं है तो चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कीजिएगा धन्यवाद